महिसलामोदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा के एमेमवली स्टेडियम में बन रहे कोविट सेंटर का आज मंत्री जितेंद्रावाट और पालक मंत्री एकनाज सिंधे और टीम्सी के कमीशनर विजय सिंगल ने दौरा किया आपको बता दें कि इस कोवि मंत्री जितेंद्रावाट ने सेंटर का जायजा लिया इस दवरान शमीम खान चानू पठान अश्रीन राउत रहान पीतल वाला ऐसे और भी कई नगर सेवक मौजूद थे मंत्री जितेंद्रावाट ने जानकारी दी है कि 50 वेंटिलेटर और 1500 से 200 ओक्सीजन रूम यहां ब बढ़ रही है उसको देखते हुए और भी स्कूलों में सेंटर बनेंगे रशीत कंपाउंड इस्थित मैसको स्कूल में भी बनाया जाएगा साथी डॉक्टरों को भी इस मोहिमत में शामिल होकर सास देने का आवहान किया है बैरहाल दोसों बेड़ वाले यह स्टेडियम मे कोविट सेंटर की तैयारी पूरी तरह से चल रही है और जल्द ही इसे शुरू भी किया जाएगा पालक मंत्री एकनाज शिंदे और मंत्री जितेंदरवाट मनपा कमिश्टर विजय सिंगल ने किस तरह से इस सेंटर में बेड लगाए गये हैं और डॉक्टरों के रूम की बिवस्था कैसी की गई है इसका जाइजा लिया साथ ही मंत्री जितेंदरवाट ने अपने विरोधियों पर भी निशाना साधा कहा कि हमने 80,000 लोगों तक खाना पहुंचाया है कमिश्टर के जरिये और कुछ लोग हमारा ही राशन का किट लेकर उस पर अपना फोटो लग कर बेच रहे हैं एक महीने मैं अस्पताल में भरती हुआ तो लोग गलत फायदा उठाने लगे साथ ये भी कहा कि मैं आसानी से राजनीती नहीं करता हूं जब करता हूं तो साफ कर देता हूं जिस तरह से स्टेडियम में कोविड नाइटी सिंटर बनाया जा रहा है इस क्या देखके लिए और अजुबाजु के इलाके के लोगों के लिए का सुविदा करके और सिंटमाटिक पेशेंट्स के लिए एक इमर्जन सी हॉस्पिटल होना चाहिए ये सोच दिल में रखके महारा इस डिपार्टमेंट का मैं मंत्री हूं उस मात्यम से यहां यहां पर होगा उस्पिटल बनेगा मैं उसको में कुछ न कुछ बनाएंगे लेकिन मुम्रा के आबादी के लिए पूविर के लिए बेड नहीं है जो बहुत चलता है लोगों के बीचार यह पूरा हम मुम्रा को राहत मिलेगी यह देखा जाए इसके लिए भी मुंसी पार्टी ने जो कारवाई करनी थी वह ने कहने के बाद किया है कि इसको भी लाड़ प्यार से अब देखा नहीं जाए जान की कीमत बहुत बड़ी है अगर लोगों की जाने जा रही है और डॉक्तर हमदद नहीं कर रहे तो डॉक्टर तो भक्षा नहीं जाए कि अभी तक आपको मुम्रा शेहर ने पैसा कमा के दिया है, शोहरत दिया है, इज़त दिया है, सब दिया है, अब थोड़ा देने का वक्त आ गया, तो हाथ पीछे मत खिचो, अब दिल खोल के दे दो, मैं दूप्टर्स को यह भी अपिल करूंगा, कि यहां जो अस्पिटल की फैसिलिटी बन रही है, मुम्रा के तमाम डॉक्टर्स में इसने इंट्रेस्ट लेना चाहिए, आपके लिए भी इंतिहान कावर, आपको तन्खा दी जाएगी, यहां पे जितने भी दॉक्टर्स हैं, मैं कहना चाहता हूँ कि आप इसमें शामिल हो जाओ, आपको तन्खा जाएगी, आपका सन्वान रखने के लिए आपको कुछ इनाम दिया जाएगा, ऐसा नहीं कि आप खाली हाथ हो और खाली हाँ जाओ, आप यहां मदद कीजिए, जितना हो सके हम मुनसी पालिटी की तरफ सा आपको देने को तायार है, इस्तानिय लोगों के लिए क्या संदे जाता हो कि मैं जादा शानपक्ति करगा, जोगों के बीच में घुज जाता, ऐसा मत करिये, भीड में मत जाएगे, जितना हो सके अकेले रहने की कोशिश कीजिए, इतना दूर तो आदमी होना ही चाहिए, यह सब करो दो गोरोना आपके नस्दीग भीनिया हाथ, यहां से ल वेकिन मुम्रा के हालात देखते हुए ये आपको मालूम है कि मुम्रा में घर छोटे हैं धर मे रहने वालियों की संखियाisión जाधा है तो ये सब करने के लिए जो जरूरतमन चीजए है कि उम्रा में नहीं तो हमको इस बाजू से भी सोचना चाहिए कि तो आप नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं उस यगह पे आपको देखना पड़ेगा कि इनको क्या देने की जरूर और मज़े लगता है कि इस संख्या में, थाना में पेशन बढ़े हैं उस संख्या में मुम्रा में नहीं बढ़े हैं वह तो मुमरा को बदनाम करने के लिए लूग में टक्कपे हुए हैं जैसे करे न्यूज चैनल फोरे दुनिया में बाजार वारता, कुल्ग बाजार ब:「कल्ने भाज़ार वरता है। द दिखहेंगे न्यूज मुमरा करें ह। और हमारे मुम्रा वाले भी है, चार बजे लगा दिया कपड़े का मार्केट, हो गया टाइंग्स नौ की नियूस, तो अगरने को भी जरा मरिया दा बरत मी चाहिए है, तो अपर कोविड पेशन्ट के लिए किस तरगे इंतिजामा आते हैं, जैसे अभी यह दोसो बेड का फै अपनी जगह पे अभी मेने जब काम शुरू किया था तब हम असी हजार लोगों को खाना के ला रहे थे, चोड़ों के कुछ लोगों ने हमारे से ही किट लिया और दूसरे का फोटो लगा के बेच रहे हैं, उसका हमें कोई दर्द है ना कोई दूख है, इसका हमें कोई दर जब लोग बाहर निकलने से डरते थे तब में लोगों के बीच में जाता था, उसका बुकतान मुझे बुगतना पड़ा, लेकिन उसका मुझे कि यह ऐसका हमें के लिए दोखी लोगो के लिए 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 किया, मेरे स्वार्थ के लिए नहीं किया, जैसे मैं लोगों को खुले आम बोलता था है कि मेरे कोई घर वाली खाना नहीं खाने वारा लेकना एक नंबर देता अभी में लेक्टर को बोलके आया, कि 20 तन नोझे एक आनाद चाहिए, चाहर टन डाल चाहिए और दो टन तेल चाहिए, तल परसु में वो भी आ जाए। मुम्रा के उपर मैं एक मैना हो गया, सिर्फ लंबा गया था, कि इन लोगों ने, कुछ लोगों ने उसका इतना नाजायस पाइदा उठाया, कि जो मैं सूझ भी नहीं सकता हूँ, यह रेशन के उपर कंप्लेंड, यह क्या तरीका है, एक मैना आज में हस्पिटल में तुम ल ना भूले, अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं, तो हमारे पेज को लाइक करें,